दोस्तों, हम इस सत्र में रैखिक समीकरणों से जुड़े कुछ सामान्य भ्रमों को देखेंगे। इस समीकरण को देखिए। हमने यह सीखा है कि यह एक चर वाला रैखिक समीकरण कहलाता है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले इसमें केवल एक ही चर है और दूसरा चर की सबसे उच्चतम घात एक है। अब इन दोनों समीकरणों को देखें। क्या आपको लगता है कि यह दोनों एक चर वाले रैखिक समीकरण हैं? नहीं, केवल पहला समीकरण एक चर वाला रैखिक समीकरण है क्योंकि चर की सबसे उच्चतम घात एक है। पर जैसा कि आप दूसरे समीकरण में देख सकते हैं, चर दो बार दिखाया गया है और दोनों बार इसकी घात एक है। तो फिर दूसरा समीकरण रैखिक समीकरण क्यों नहीं है? आइए पता लगाते हैं। इस समीकरण का एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि समीकरण में x 5x से गुणा हो रहा है। तो इस समीकरण में x से संबंधित पद 5 गुणा x गुणा x होगा। यहाँ हम देखते हैं कि एक ही आधार x वाले दो पदों को गुणा किया जा रहा है, इसलिए उनके अलग-अलग घात जुड़ जाएंगे और अंतिम पद 5x वर्ग होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, x की घात 2 है, इसीलिए परिभाषा के अनुसार दूसरे समीकरण को रैखिक समीकरण नहीं माना जा सकता है और इसीलिए दूसरा समीकरण एक चर वाला रैखिक समीकरण नहीं है। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। इन समीकरणों को ध्यान से देखें। क्या आप हमें बता सकते हैं कि इनमें से कौन से एक चर वाले रैखिक समीकरण हैं? पहला और तीसरा निश्चित रूप से एक चर वाले रैखिक समीकरण हैं। पर दूसरे समीकरण का क्या? दूसरे समीकरण में थोड़ी असमंजस है क्योंकि इस समीकरण में चर समीकरण की दाईं ओर है, लेकिन यह भी एक चर वाला रैखिक समीकरण है। क्या आप बता सकते हैं क्यों? कोई भी समीकरण में चर का पक्ष मायने नहीं रखता है। समीकरण केवल हमें बताता है कि बाएं तरफ के व्यंजक का मान दाएं तरफ के व्यंजक का मान के बराबर होगा। तो एक चर वाले रैखिक समीकरण में चर समीकरण के किसी भी तरफ हो सकता है।
हम अपने इस सत्र को यहीं समाप्त करेंगे। इस सत्र में हमने दो सामान्य भ्रमों के बारे में सीखा जो एक चर वाले रैखिक समीकरणों का अध्ययन करते समय उत्पन्न हो सकती है। अगले पाठ में हम यह सीखेंगे कि एक चर वाले रैखिक समीकरण को किस तरह हल कर सकते हैं।